हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी दिल्ली पुलिस का पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है। दोस्तों, काफ़ी आसान पेपर आ गया है, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने वीडियो पूरा देख लिया, दोस्तों आप लोग सिलेक्शन के बिल्कुल करीब पहुंच जाओगे, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जो भी मैं सवाल आपके जीके के, गणित के और रीजनिंग के लेकर आया हूँ, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल है। एक एक सवाल को बड़े ध्यान से देखना है। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया, अगले शिफ्ट में यहाँ से दस से बारह सवाल आपके रिपीट होने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है, देख लेते हैं क्या क्या सवाल आपके पहली शिफ्ट में पूछे गए हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो तो दोस्तों ये चैनल आपके लिए बेस्ट है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लेना ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते गाइस क्या क्या सवाल आपके पूछे गए। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, पहला विदेशी जिसे भारत रत्न अवार्ड मिला, तो दोस्तों इनका नाम है खान अब्दुल गफ्फार खान। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है दिल्ली में। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, राष्ट्रमंडल खेलों का प्रथम आयोजन किस देश में किया गया था? तो दोस्तों ये किया गया था कनाडा में। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, ऑस्कर अवार्ड दो हज़ार उन्नीस की बेस्ट फिल्म किसे मिला? तो दोस्तों ये मिला ग्रीन बुक को। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पूछ लिया गया, बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों इनका नाम था कांशी राम। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल ये भी बहुत बेहतरीन पूछा गया, फीफा गोल्डन बूट पुरस्कार किसने प्राप्त किया है? तो दोस्तों ये क्या है, हैरी केन ने। अगर आपने थोड़ा सा भी करंट अफेयर अच्छे से पढ़ा है, डेफिनेटली दोस्तों आप लोग सिलेक्शन के बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करीब पहुंच जाओगे। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, विश्व शांति दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है इक्कीस सितंबर को। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये हॉकी के खेल से संबंधित है। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी बड़ा बेहतरीन पूछा गया, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो दोस्तों ये देता है उपराष्ट्रपति को। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। काफ़ी आसान सवाल था, काफ़ी आसान पेपर था। एशियाई विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है मनीला में, फिलीपींस के मन, मनीला में। मनीला आपका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, पौधों में ऊर्जा उत्पादन करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये कहा जाता है प्रकाश संश्लेषण। देख लेते, ये दोस्तों आपका विज्ञान से सवाल था, ऐसे सवाल भी आपको पढ़ के जाने हैं। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन थी? तो दोस्तों इनका नाम था आशा पूर्णा देवी। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी बड़ा बेहतरीन पूछा गया, जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों ये है शरावती नदी पर। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए लाइक करके जरूर जाना, बहुत मेहनत लगती है। वाटसन किस कंपनी का कंप्यूटर है? तो दोस्तों ये आईबीएम कंपनी का एक कंप्यूटर है। ये सवाल आपका कंप्यूटर से बहुत इंपॉर्टेंट पूछा गया, ये बार बार पूछा जा रहा है, इस सवाल को जरूर करके जाएंगे आप लोग। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी बेहतरीन पूछा गया, भारत का स्थायी अनुसंधान केंद्र दक्षिण गंगोत्री कहाँ पर है? यह आपका अंटार्कटिक महाद्वीप पर है। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये दोस्तों ये आपका रीजनिंग का सवाल पूछा गया, काफ़ी आसान सवाल था, इसको मैं ट्रिक से बता देता हूँ। इसमें लॉजिक क्या काम करेगा, यहाँ पर क्या आएगा ये पूछ रहा है। लॉजिक लगाकर देखते हैं, नौ दूनी अठारह प्लस एक उन्नीस आ जाएगा, उन्नीस दूनी अड़तीस प्लस एक करेंगे उनतालीस आ जाएगा, उनतालीस हमें मिल गया। उनतालीस में भी यही लॉजिक लगाकर देखते हैं दोस्तों, उनतालीस दूनी प्लस एक आपका उनासी आ जाएगा। उनासी में भी यही लॉजिक लगाकर देखते हैं, उनासी दूनी प्लस एक करेंगे तो आपका एक सौ उनसठ आ जाएगा। तो दोस्तों अगर एक सौ उनसठ पे यही लॉजिक लगाओगे क्या आएगा, एक सौ उनसठ दूनी प्लस एक यह आ जाएगा तीन सौ अट्ठारह प्लस एक तीन सौ उन्नीस आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आप ये लॉजिक लगाओगे तो ये सवाल आराम से कर पाओगे। दोस्तों बहुत अच्छे से पढ़ा दिया हूँ और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बहुत अच्छा लॉजिक मैंने आपको बता दिया है। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया, काफ़ी आसान सवाल था, अगला भी बहुत आसान सवाल था ये दोस्तों, काफ़ी आसान था। इकतीस विद्यार्थियों की कक्षा में शुरू से विराट का स्थान सत्रहवां है, दोस्तों आखिरी से इसका स्थान कौन सा होगा? दोस्तों ऐसे सवाल में क्या करोगे हमेशा, इकतीस माइनस सत्रह प्लस एक, तो दोस्तों इसे सोल्व करोगे क्या आएगा, बत्तीस माइनस सत्रह यह आपका आ जाएगा पंद्रह। तो दोस्तों विराट का जो स्थान होगा आखिरी से जो उसका स्थान होगा वो पंद्रहवा हो जाएगा, पंद्रह आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप इस तरीके से सवाल को करते तो आप आसानी से कर सकते थे। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया, अगला सवाल भी आराम से देख लेते हैं। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, दो व्यक्तियों की आयु का अनुपात कितना है? पाँच अनुपात सात। अठारह वर्ष पहले उनकी उम्र का अनुपात कितना है? आठ अनुपात तेरह। वो दोस्तों कह रहा है कि उनकी उम्र कितनी होगी। तो दोस्तों देखो यहाँ पर लॉजिक लगाकर देखते हैं, इनके बीच का अंतर कितना आया? पाँच। इनके बीच का अंतर कितना आया? दो। तो दोस्तों दो की गुणा नीचे कर देंगे अंतर बराबर बनाने के लिए, और दोस्तों पाँच की गुणा ऊपर कर देंगे। जब आप ऐसा करोगे तो क्या आएगा? यह आपका वर्तमान वाला है, यह आपका वर्तमान वाला है, इसमें गुणा करेंगे कितने की? इसमें गुणा करेंगे दोस्तों पाँच की, और नीचे वाले में आठ अनुपात तेरह, ये आपका अठारह वर्ष पहले है, तो दोस्तों इसमें गुणा करेंगे दो की। तो दोस्तों गुणा करने के बाद में क्या आएगा? पच्चीस, ये आपका वर्तमान वाला है और इसने वर्तमान आयु आपसे पूछी है, यह आएगा आपका पैंतीस। और दोस्तों अगले में क्या आएगा आपका? इसको सोल्व करने के बाद में आएगा सोलह अनुपात छब्बीस। तो दोस्तों यहाँ से क्या पता चला, जब आप इनके बीच का अंतर लोगे, ये ऊपर पैंतीस है तो आपका कितना आ जाएगा? नौ आ जाएगा, और इनका बीच का अंतर लोगे नौ आ जाएगा, तो आपका अंतर बराबर बन गया। और नौ की वैल्यू क्या दी गई है? अट्ठारह दी गई है, क्योंकि दोस्तों अठारह वर्ष पहले की बात कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ से एक की वैल्यू निकल के आ जाएगी दो, और इसने पूछा है वर्तमान आयु कितनी होगी। दोस्तों जो नया अनुपात आया वर्तमान का, ये वाला आ गया, कितना है दोस्तों? पच्चीस अनुपात पैंतीस। जब आप इसमें दो की गुणा करोगे तो क्या आएगा? यह आएगा आपका पचास अनुपात सत्तर, आपका राइट आंसर आ जाएगा। दोस्तों जो इन व्यक्तियों की वर्तमान आयु होगी वो होगी पचास और सत्तर। आप इस तरीके से सवाल को कर सकते थे, आपका राइट आंसर आ जाएगा सत्तर, पचास और सत्तर आपके करेक्ट आंसर आ जाएंगे। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया, काफ़ी आसान सवाल था अगला भी। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, ये आपका इसका संबंध इससे है और इसका किससे होगा ये बताना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल था। इसमें हम लॉजिक लगाकर देखते हैं क्या करेंगे। शुरू की तीन संख्या को जोड़ लेते हैं, दो तीन पाँच, पाँच और पाँच दस, तो कितना आएगा दस। और जो ये आखिरी संख्या बची इसमें गुणा कर देंगे तीन की, तो ये आएगा आपका तीस। तो दोस्तों तीस तो हमें मिल गया। ये लॉजिक हम यहाँ पर लगाकर देखते हैं। शुरू की तीन संख्या को जोड़ लेते हैं, जोड़ने के बाद में क्या आएगा सात आएगा, सात में गुणा कर देते हैं पाँच की, आखिरी संख्या की गुणा करने के बाद में पैंतीस आपका राइट आंसर आ जाएगा इस सवाल का। अगर आप इस सवाल को इस तरीके से करोगे आपका राइट आंसर आ जाएगा पैंतीस, पैंतीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया।
एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, प्रथम 10 सम संख्याओं का औसत कितना होगा? तो दोस्तों सम संख्या कौन सी होती है? इवन संख्या होती है। शुरू की 10 कितनी होगी? 2 से लेके आप 20 तक जाओगे। इनका औसत कैसे निकालोगे? शुरू की संख्या को और आखिरी संख्या को जोड़ लोगे, 2 प्लस 20 भाग कर देंगे 2 से, यह आएगा आपका 22। 22 को भाग करेंगे 2 से, 11 आपका राइट आंसर आ जाएगा। 11 इन संख्याओं का औसत हो जाएगा, यानी एवरेज हो जाएगा। बढ़ लेते हैं गाइस आगे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और रीजनिंग और गणित को आपको ट्रिक से पढ़ना है तो दोस्तों चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल कर लेना, ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले पेपर के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक।